Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए, एक यूनिवर्सिटी की बात हम लोग इस वीडियो में करेंगे। ये है इटावा डिस्ट्रिक्ट के सैफई में। तो सैफई में एक गवर्नमेंट कॉलेज है। यहाँ में यहाँ जो है काफ़ी कोर्सेस हैं मेडिकल के फील्ड में। जैसे देखिए, पैरा मेडिकल का भी कोर्स है, फार्मेसी का और नर्सिंग का कोर्स है। तो अब इसमें चीज़ें कुछ बदलाव की गई हैं। ये 2021 का प्रॉस्पेक्टस है, इसी के अनुसार हम लोग समझ लेते हैं, सब कुछ समझ में आ जाएगा। काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सैफई में पैरामेडिकल का एप्लीकेशन फॉर्म कब आएगा, उसमें जो डिप्लोमा होता है वो कैसे कोर्स होते हैं। तो सब पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको बता देंगे। ये सब जो एप्लीकेशन फॉर्म आते थे ना, अब सब ये डिवाइड कर दिए गए हैं, अलग अलग सेक्शन में, अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम में ये जाके ऐड हो गए हैं। तो देखिए, इस यहाँ पे इतने कोर्स थे। पहले कोर्स जान लीजिए कि अगर आपको सैफई से गवर्नमेंट कॉलेज से ये कोर्स करने हैं ना, देखिए वहाँ पे कैंपस सब एक है, एक ही कैंपस है, हॉस्टल अलग अलग हैं कैंपस के अंदर, और कैंपस के अंदर कॉलेज भी है। तो टोटल आपका अलग अलग डिपार्ट है, अलग अलग आपके क्लासेस चलती हैं, अलग अलग आपको हॉस्टल मिलते हैं। तो सब चीज़ें ऐसे वहाँ पे है। अब देखिए यहाँ पे अगर सैफई की बात करेंगे तो बीपीटी, ये देखिए ये एक पैरामेडिकल का कोर्स है, बीपीटी फिजियोथेरेपिस्ट का कोर्स, बी ऑप्टोमेट्री ये आई का है ना, आई का बी ऑप्टोमेट्री जो होता है बैचलर कोर्स है, ये भी ये भी चार साल का कोर्स है, ये भी चार साल का कोर्स और छः छः मंथ का इंटर्नशिप होता है। बीएमएलटी लैब टेक्नीशियन जो होते हैं ये भी बैचलर कोर्स है, ये भी पैरामेडिकल का कोर्स है, ये सीट की संख्या दी गई है। यहाँ पे देखिए बी आर आई टी जो रेडियोलॉजिस्ट होते हैं, एक्सरे जिसको अल्ट्रासाउंड जिसमें यू एस जी आता है, ये स्टूडेंट करते हैं जिसमें इंटरेस्ट होता है जिस स्टूडेंट का। फिर वहाँ पे यहाँ पे कोर्स है बी फार्मा भी इस यूनिवर्सिटी में है। तो यहाँ पे देखिए ये सभी कोर्स इस यूनिवर्सिटी में है। बी फार्मा मतलब बैचलर ऑफ फार्मेसी, मतलब जो मेडिसिन वाले होते हैं। यहाँ पे देखिए बीएससी नर्सिंग भी कोर्स होता है, बीएससी नर्सिंग की भी पढ़ाई होती है। साठ सीटें हैं, चार साल का कोर्स है जो कि बेस्ट कोर्स है। नेक्स्ट में यहाँ पे देखिए जीएनएम नर्सिंग में तीन कोर्स होते हैं, बीएससी नर्सिंग, जीएनएम में कितने कोर्स नर्सिंग में बीएससी होती है, बीएससी नर्सिंग होता है, जीएनएम होता है और एक होता है एएनएम। तो ये तीन कोर्स नर्सिंग फील्ड में होते हैं। अब इन तीन फील्ड में यहाँ पे बीएससी नर्सिंग भी है, जीएनएम भी है और अगर बात किया जाए एएनएम भी है। तो तीनों कोर्स यहाँ पे हैं। ये देखिए एएनएम भी है। अब यहाँ देख लीजिए, यहाँ से शुरू होता है कहानी, नाइन्थ नंबर से कहानी शुरू होती है डिप्लोमा की। ऐसे तो डिप्लोमा की जीएनएम नर्सिंग के एक कोर्स आपका बीएससी नर्सिंग जो है, ये देखिए नर्सिंग कोर्स में ये बीएससी नर्सिंग जो होता है ना, ये बैचलर कोर्स होता है, डिग्री कोर्स होते हैं। और अगर यहीं पे बात किया जाए नर्सिंग में जो जीएनएम है ये क्यों कौन सा है, बैचलर है कि डिप्लोमा है, तो ये तो डिप्लोमा कोर्स है। तो अगर जो भी स्टूडेंट डिप्लोमा कोर्स करने को सोच रहे हैं और वो भी बायोलॉजी से हैं, साइंस साइड से इंटर किए हैं ना, तो वो जीएनएम मत करिएगा, आप बीएससी नर्सिंग करिएगा। According to me, according to future.
मतलब भविष्य में जब एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं तो फिर प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम क्या होती है, वहाँ पे आपका दो साल एक्सपीरियंस लेते हैं या फिर पोस्ट बेसिक मांगते हैं। अगर आप बीएससी नर्सिंग किए रहेंगे तो आप कोई आप डायरेक्ट फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ ये अगर बात किया जाए कि सैफई में ये भी कोर्स सब वहाँ पे कराए जाते हैं, सभी कोर्स ये हैं। अब ये पैरामेडिकल के सब डिप्लोमा कोर्स हैं। देखिए सीट की संख्या इधर दी गई है, इधर दो साल के सभी कोर्स हैं। जैसे बात किया जाए D O T, diploma in O T technician, एक अच्छा कोर्स है। ये देखिए D E T C E T, diploma in emergency and trauma care technician, जो इमरजेंसी वार्ड में आपकी ड्यूटी लगती है इमरजेंसी में। ये ओ टी में, ओ टी जो ऑपरेशन थिएटर होता है यहाँ पे ड्यूटी लगती है कोर्स करने के बाद। डी ऑप्टोमेट्री, ऑप्टोमेट्री का बैचलर भी कोर्स यहाँ पे है, डिप्लोमा भी कोर्स है। डी पी टी फिजियोथेरेपी का भी यहाँ इस यूनिवर्सिटी में बैचलर कोर्स भी है, डिप्लोमा भी कोर्स है। ये देखिए डिप्लोमा इन डायलिसिस है, डिप्लोमा इन सीटी स्कैन भी है भाई, सीटी स्कैन जो असिस्टेंट बनते हैं वो भी है। डिप्लोमा इन कार्डियोलॉजी टेक्नीशियन, काफ़ी स्टूडेंट ये भी कोर्स करते हैं। D M R I, diploma in M R I technician, ये भी अच्छा ही कोर्स है अगर आप इस फील्ड में जाना चाहते हैं। तो ये देखिए एक कोर्स आपका डिप्लोमा इन ब्लड ट्रांसफ्यूजन है। तो यहाँ पे टोटल 660 सीट ऐसे लगभग में है। लेकिन बात किया जाए कि इन सभी कोर्स में एडमिशन कैसे होगा, तो यहीं पे मैं बता दे रहा हूँ। ये जो नाइन्थ नंबर से है ना, ये नौ नंबर से लेके यहाँ तक, ये अब एडमिशन यहाँ पे जो एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं इसके थ्रू नहीं होता भाई, क्योंकि अब ये सब कोर्स जो हैं ये होते हैं आपके Uttar Pradesh medical faculty U P U M S, Uttar Pradesh state medical faculty U P S M S, Uttar Pradesh state medical faculty F. तो ये आपके Uttar Pradesh state medical faculty का एप्लीकेशन फॉर्म आता है। और अलेवेंथ आपका टेंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में कितने परसेंटेज होते हैं, परसेंटेज के बेस पे आपका एडमिशन होता है इन सभी कोर्स में। और इसी यूनिवर्सिटी में ये सिर्फ नहीं है, ये पूरे ऑल यूपी में जितने भी गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज इन सभी कोर्स कराते हैं, ये सब कोर्स सभी स्टेट मेडिकल फैकल्टी के थ्रू ही होता है। तो उसके एप्लीकेशन फॉर्म मान के चलिए अभी अप्रैल है ना, मई मई के लास्ट तक आएंगे इसके एप्लीकेशन फॉर्म, तो आएंगे ज़रूर, आते ही हैं हर साल। और अगर यहाँ पे बात किया जाए कि ए एन एम कोर्स आपका ए एन एम कोर्स और जी एन एम, एक ए एन एम कोर्स ये हो गया, और यहीं पे बात किया जाए ए एन एम हो गया, जी एन एम कोर्स हो गया, और यहीं पे बात किया जाए एक फार्मेसी की, ये देखिए एक फार्मेसी, तो फार्मेसी हो गया, बी फार्मा हो गया, जी एन एम हो गया और ए एन एम हो गया। इन तीन कोर्स के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म अभी भी आते हैं। अभी 2023 में इसके एप्लीकेशन फॉर्म आए थे, 2022, 20, 21 पहले पहले ये सभी एक सिंगल एंट्रेंस एग्जाम ये यूनिवर्सिटी खुद कराती थी और इन सभी एडमिशन लेती है, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर बात किया जाए B pharma, G N M, A N M, इन तीन कोर्स के लिए एप्लीकेशन फॉर्म अभी ये यूनिवर्सिटी निकालती है। 2023 में तो निकाली थी, 2024 में भी निकलने का चांस है। देखिए कोई अपडेट होता है तो आपको बताएंगे, लेकिन अभी क्या सीन है अभी आप समझ लीजिए। तो इन अगर आपको नर्सिंग मान लीजिए आप UPUMS से ये तीन कोर्स करना है, बी फार्मा हो गया, जीएनएम है, एएनएम है, तो एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे, उसका एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा। और अगर यहीं पे बात किया जाए, ये जो आपके और भी ये सभी कोर्स हैं बीएससी नर्सिंग छोड़ के, अगर बीएससी नर्सिंग की बात कर लेते हैं जो बेस्ट कोर्स है, ये देखिए बीएससी नर्सिंग ये चार साल का जो कोर्स है, अगर बात किया जाए UPUMS में जो एप्लीकेशन फॉर्म आते थे उसके थ्रू आपका एडमिशन हो पाएगा कि नहीं, तो ये बीएससी नर्सिंग की सीट जो है UPUMS में तो अभी साठ सीट वहाँ पे है, लेकिन ये साठ सीट का एडमिशन ये अब अटल बिहारी वाजपेयी के थ्रू बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन होता है। बीएससी नर्सिंग में ऑल यूपी में जितने भी प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज हैं, एक सिंगल एंट्रेंस एग्जाम होने लगा, एक सिंगल एंट्रेंस एग्जाम, उसका एप्लीकेशन फॉर्म बस दो ही चार दिन में आज भी आ सकता है, कल भी, दो दिन बाद, एक दिन बाद, मतलब तीन चार दिन के अंदर आ जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म, बस आने ही वाला है। तो बीएससी नर्सिंग कोर्स यहाँ पे जो होता था वो आपका अटल बिहारी वाजपेयी में जाके जुड़ गया है। और अगर यहाँ पे बात किया जाए और जितने ये डिग्री कोर्स हैं पैरामेडिकल के जो मैंने अभी ऊपर बताए हैं, जैसे बीपीटी, बी ऑप्टोमेट्री, उसके बाद बीआरआईटी, बीएमएलटी और बीपीटी, ये सभी कोर्स जो हैं ये भी अटल बिहारी वाजपेयी you, UP में एक सिंगल एंट्रेंस एग्जाम होता है, जैसे बीएससी नर्सिंग का होता है वैसे पैरामेडिकल का सीपेट आता है, सी पी ई ई टी, इसी के नाम से कंबाइंड पैरामेडिकल एंट्रेंस टेस्ट होता है। वो भी यूनिवर्सिटी कौन सी कराती है, A B B A B B M U कराती है, अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश में है। तो ये भी जैसे बीएससी नर्सिंग के लिए एंट्रेंस एग्जाम होता है, ऐसे पैरामेडिकल के लिए अलग से एप्लीकेशन फॉर्म इसके भी आते हैं। तो और भी जो ये जैसे हो गया के जे एम यू हो गया, एस जी पी जी आई हो गया, फिर उसके बाद और जितने भी पैरामेडिकल डिग्री कोर्स के कॉलेज हैं इसी के थ्रू एडमिशन होते हैं, सीपेट के थ्रू। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको पता चल गई होगी। तीन आपको बता दिए, एक मेरिट बेस, एक एंट्रेंस एग्जाम बेस और एक आपका UPUMS। तो टोटल चीज़ें क्लियर हुई होंगी, नहीं क्लियर हुई होंगी तो फिर बता देंगे कभी ना कभी, वैसे क्लियर होना चाहिए जितनी चीज़ें बताई गई हैं। तो आप लोग अगर तैयारी, इन सभी की तैयारी करनी है तो आप इसी चैनल के माध्यम से जाके physics chemistry biology total complete किया गया है, जाके प्लेलिस्ट में आप देखिए और समझ में चीज़ें आएंगी ही। हंड्रेड परसेंट बहुत शानदार पढ़ाया गया है और आप सिलेक्शन तो हो ही जाएगा, अच्छे से सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और कोई चीज़ अपडेट होगा तो वो भी आपको बताते रहेंगे। चैनल से जुड़े रहिए। Thank you.